हेलो फ्रेंड्स, मैं एक कहानी सुनाऊँगी जिसका नाम है कोशिश। चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक मयंक नाम का छोटा लड़का था जो कक्षा पाँच में पढ़ता था। मयंक का स्कूल गाँव से लगभग दो किलोमीटर दूर था तो गाँव के सभी बच्चे पैदल पैदल इकट्ठे स्कूल जाते थे। एक दिन मयंक और उसके साथी स्कूल से वापस आ रहे थे। वह सब भागम भाग जैसा कोई खेल खेलते हुए वापस आ रहे थे, जिसमें सारे बच्चे दौड़ते थे और एक बच्चा उन्हें पकड़ता था। स्कूल से लौटते वक्त वह ऐसा खेल अक्सर खेला करते थे, लेकिन उस दिन मयंक भागते हुए एक चट्टान से टकरा गया, क्योंकि वह पीछे की तरफ़ देखता हुआ भाग रहा था कि पकड़ने वाला लड़का उससे कितना पीछे है। उसके पैर और सिर में चोट लग गई। वह उठा और फिर लंगड़ाता हुआ धीरे धीरे घर की तरफ़ चलने लगा। अगली सुबह मयंक जब घर से स्कूल के लिए निकला और जब वह उस चट्टान के पास पहुँचा तो सोचने लगा कि यह चट्टान कितने लंबे समय से रास्ते के बीच में खड़ी है और इस चट्टान की वजह से गाँव के लोगों ने अपना रास्ता घुमा लिया है, लेकिन इसे हटाने के लिए कभी मेहनत नहीं की। अब इस चट्टान को मैं रास्ते से हटाऊँगा। ऐसा सोचकर उसने चट्टान से एक पत्थर का टुकड़ा उठा लिया और आगे कुछ दूरी पर जाकर उस टुकड़े को खाई में डाल दिया। स्कूल से वापस आते हुए भी उसने ऐसा ही किया। सब बच्चे उसे देखकर हंस रहे थे, लेकिन उसने किसी की बात को नहीं सुना और अपने मन में ठान ली कि इस चट्टान को वो रास्ते से हटाकर ही दम लेगा। शाम को जब घर पहुंचकर उसने अपने स्कूल बैग में एक खाली थैला रख लिया और जब अगली सुबह स्कूल के लिए गया तो फिर चट्टान से पत्थर उठाए और खाली थैला निकालकर उसमें भर लिए और कुछ दूर जाकर पत्थर डाल दिए। ऐसा करते करते उसे लगभग एक महीना हो गया। तब सारे बच्चों ने देखा कि उसकी कोशिश से चट्टान का एक कोना रास्ते से हट गया है। इससे मयंक के साथियों को भी मयंक के चट्टान हटाने वाली बात पर भरोसा हो गया और अब सब के साथ मिलकर मयंक की मदद करने लगे। कुछ दिनों में ही देखते देखते आधी से ज़्यादा चट्टान हट गई और इस बात की चर्चा गाँव में भी होने लगी। मयंक की छोटी सी कोशिश से क्या बदलाव आ गया है और गाँव के बड़े लोगों ने भी मयंक की सहायता करनी शुरू कर दी। मयंक की माँ को जब यह बात पता चली तो वह बहुत खुश हुई और उन्होंने फिर मयंक को समझाया कि तुम पढ़ाई पर ध्यान नहीं देते हो और कक्षा पाँच के त्रैमासिक परीक्षा में गणित विषय में तो तुम फेल भी हो चुके हो। जब चट्टान से चोट लगने पर तुमने उसे उखाड़ने की ठान ली कि जिसके बारे में गाँव के इतने सारे लोगों ने इतने लंबे समय में भी कभी नहीं सोचा तो तुम्हारी एक छोटी सी कोशिश और मेहनत ने लगभग उखाड़ भी दिया है उस चट्टान को। तो क्या तुम्हें कभी ऐसा नहीं लगता कि अगर तुम अपनी पढ़ाई में भी ऐसे ही कोशिश करोगे तो तुम कितने सफल हो जाओगे?
मयंक ने कहा, लेकिन माँ, गणित तो एक बहुत कठिन विषय है, मुझे लगता है मैं उसमें पास हो ही नहीं सकता। तब माँ ने बताया कि बेटा, चट्टान से ज़्यादा कठिन तो नहीं है ना? तुम गणित विषय को चट्टान मान लो और परीक्षा में जो तुम फेल हुए हो उसे खुद लगी चोट, और अब कोशिश करो इस चट्टान को तोड़ने की। अभी यह बात मयंक को समझ आ गई कि जब चट्टान हटाई जा सकती है तो गणित क्या है उसके सामने। और मयंक ने अब गणित विषय को और अन्य विषयों में भी कोशिश शुरू कर दी। और जब उसे कठिनाई होती तो वह अपने साथियों, माता-पिता और अध्यापकों की उसी प्रकार मदद लेने लगा जैसे वह चट्टान के भारी पत्थरों को हटाने में लेता था। फिर कुछ ही दिन में छमाही परीक्षाओं का परिणाम आया तो इस बार मयंक गणित विषय में पास हो गया था। अपना रिजल्ट देखकर मयंक ने अपनी कोशिश जारी रखी और देखते ही देखते वार्षिक परीक्षाएँ आ गईं। मयंक ने बहुत मेहनत से पेपर दिए और जब वार्षिक परीक्षा का रिजल्ट आया तो सब अचंभित हो गए। बड़ी मुश्किलों से पास होने वाला मयंक इस बार कक्षा में प्रथम आया था। उस दिन गांव में सब बहुत खुश हुए। आज गांव में दोहरी खुशी मनाई गई। एक चट्टान पूरी तरह से हट गई थी और उस दिन सड़क सीधी हो गई थी और दूसरी मयंक के प्रथम आने की खुशी। दोनों ही बातें मयंक की कोशिश से संभव हो पाई थीं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि कोई भी काम कठिन नहीं होता, बस एक कोशिश, एक शुरुआत की ज़रूरत होती है। धन्यवाद।